सुप्रभात बच्चों, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं अभिषेक रंजन आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। पिछले वीडियो में जहाँ तक हमने इस कहानी का अध्ययन किया था, उससे आगे बढ़ते हुए माता का आंचल कहानी का पाठ करेंगे। तो जिस तरह से बालक अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए निकल जाते थे और उनके साथ अपने आसपास के दो चार गोरखपुरिये बच्चे पैसे देकर उनके साथ शामिल हो जाते थे, इन सभी का लेखक ने जिक्र किया है। घरौंदे के खेल में खाने वालों की पंक्ति में आखिरी में चुपके से बैठ जाने पर जब लोगों को खाने से पहले ही उठा दिया जाता तो वे पूछते कि भोजन फिर कब मिलेगा। बारात के खेल में जब दुल्हन की विदाई होती तो चूहेदानी की पालकी में पिता दुल्हन के मुख को कपड़ा हटाकर देखते और बच्चे को हंसाते। तो इस तरह से यहाँ पे यह दिखाया गया है कि किस तरह से गांव का एक परिवेश होता है और उस परिवेश में जब कोई कार्यक्रम या किसी तरह का आयोजन किया जाता है तो बालक उन सब आयोजनों में बड़ी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। जैसे इसमें दावत की एक चर्चा की गई है, उसमें कि बच्चे जब वहाँ पे खाने के लिए जाते हैं तो आखिरी पंक्ति में बैठ जाते हैं और जब उन्हें उठा दिया जाता है तो फिर वो पूछते हैं कि हमें भोजन फिर पुनः कब मिलेगा। तो इस तरह से इस इन सारी घटनाओं के माध्यम से जो स्थानीय परिवेश है उसको दिखाने का प्रयास शिवपूजन सहाय ने इस कहानी में किया है। लेखक के मित्रों के साथ आसपास के छोटे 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 मोटे सामान को जुटाकर इतनी रुचि से खेलता कि उन खेलों को देखकर सभी खुश हो जाते। तो मतलब बालक गांव का जो परिवेश है उसमें क्या है कि बालकों को अत्याधुनिक खेलों के सामान उपलब्ध नहीं होते हैं, उसके बावजूद भी बालक जो अपने आसपास की चीज़ें हैं उसको इकट्ठा करके उन चीज़ों के द्वारा खेल खेलते हैं तो उससे कहीं ना कहीं वे बहुत ही उत्साहित होते हैं और उन खेलों को अच्छी तरह से खेलते हैं। और इससे स्पष्ट होता है कि बालक के हाथों में अगर पूरी तरह से अत्याधुनिक और तकनीकी सामानें न हो, फिर भी वह पारंपरिक खेलों का उपयोग करके खुद को आनंदित कर सकता है और खुशी से रह सकता है। जबकि आज की स्थिति यह है कि आज हमारे आसपास इतने सारे अत्याधुनिक खेल के साधन हो गए हैं, तकनीक हो गए हैं, उसके बाद भी हम एक तरह से संकुचित से हो गए हैं। हम जो एक गाँव में जिस तरह का एक परिवार होता है, उस परिवार से हटकर शहर का जो जो परिवार है वो बिल्कुल अलग भिन्न हो जाता है, जहाँ पर हम बस एक कमरे तक सीमित रह जाते हैं, जबकि गाँव में, गाँव का जो परिवार होता है वो सिर्फ एक कमरे तक सीमित ना होकर एक पूरा गाँव, एक मोहल्ला होता है, जहाँ पर सभी एक दूसरे के साथ स्नेह के साथ रहते हैं और प्रेम के साथ रहते हैं। तो इस तरह से जो बालक है वो छोटी से छोटी चीज़ों के माध्यम से खेलना प्रारंभ कर देता है और जो भी सामान उसके सामने होता है उन चीज़ों के माध्यम से वह अच्छी तरह से खेलता है और वह उस मतलब उसे ऐसा प्रतीत नहीं होता है कि उसके सामने संसाधनों का अभाव है या किसी चीज़ की कमी है। तिवारी के नाम के जान पहचान वाले एक बूढ़े का मजाक उड़ाना और आंधी आने पर लोकगीत गाना लेखक व उसके मित्रों की आदत बन गई थी। तो जिस तरह से हम देखते हैं कि गाँव में बालक क्या होते हैं कि जब छोटे बालक किसी बड़े बुजुर्ग जो रास्ते चल चल रहे होते हैं तो उनको देखकर बड़ा मजाक उड़ाते हैं, उनके पीछे पीछे दौड़ते हैं, चिढ़ाते हैं। इस तरह की तमाम घटनाएँ गाँव में ही, ग्रामीण अंचल में ही देखने को मिलती है, जो कि शहरों में दुर्लभ हो गया है। तो इस तरह से कहीं ना कहीं इन सब, इस कहानी के माध्यम से एक शहर और एक ग्रामीण जीवन के अंतर को भी लेखक ने समझाने का प्रयास किया है और बड़े ही मज़ेदार ढंग से किया है कि किस तरह से जो लोकगीत है उसको बच्चे गाते हैं और फिर अब बुज़ुर्गों को छेड़ते हैं और संसाधनों के अभाव में भी खेलों खेल से पीछे नहीं हटते हैं और बड़े उत्साह के साथ सभी खेलों को खेलते हैं। तो इस अध्याय का आखिरी और अंतिम भाग हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।